हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नितिन उपाध्याय आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Nishantज्ञान पे। आज मैं आप लोगों के सामने जो है दोस्तों का, कुछ दोस्तों का जो है कमेंट आया कि क्या करें 2020-21 में अध्यापक बनने के लिए। तो मैं आपको बता दूँ कि क्या करना है 2020-21 में। देखिए, कोरोना वैश्विक महामारी को लेकर के भले ही देश में लॉकडाउन की स्थिति है, लेकिन सत्र तो लेट लपेट चलेगा ही ज़रूर, ठीक है। तो कुछ लोग इसे लेकर के भ्रम में हैं कि भैया मैं B.Ed करूँ या BTC करूँ, क्योंकि B.Ed वाले तो प्राइमरी में आ गए हैं और BTC वाले प्राइमरी में तो पहले से ही थे। तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करना चाहिए इस समय, ठीक है। तो मैं आपको यह दावा करता हूँ कि आप जो है अगर वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपका ये कन्फ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाएगा, बिल्कुल भी दूर, बिल्कुल दूर हो जाएगा कि आप B.Ed करें या BTC करें, ठीक है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इससे आपका कुछ पैसा नहीं कटता है, ठीक है। केवल और केवल मुझे मोटिवेशन मिलेगा आपका सहयोग करने के लिए, आपका साथ देने के लिए, और जिस तरीके से आप सपोर्ट कर रहे हैं ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, मैं आपका सहयोग देता रहूँगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगा। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ आप BTC क्यों करें, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि आप BTC क्यों करें। तो पहली स्लाइड पर मैं लगाया हूँ, देखिए BTC होता कब है। जब आप ग्रेजुएशन की परीक्षा पास कर चुके हैं ग्रेजुएशन, और उसके बाद जो है कोई शिक्षक बनना चाहते हैं। क्या बनना चाहते हैं? शिक्षक। तब आपको सजेस्ट किया जाता है कि आप जो है कोई कोर्स करिए। तो कुछ बच्चे होते हैं जो केवल और केवल प्राइमरी में टीचर बनना चाहते हैं। किसमें? प्राइमरी में। जो प्राइमरी में टीचर बनना चाहते हैं, मैं उन्हें बताऊंगा कि आप जो है BTC करें। क्या करें? BTC करें। और BTC होता कैसे है? BTC होता है टेंथ का रिजल्ट, टेंथ का परसेंटेज प्लस ट्वेल्व का परसेंटेज प्लस ग्रेजुएशन का परसेंटेज जोड़ लिया जाता है। जोड़ने के बाद मेरिट बनाई जाती है, मेरिट के बेस पे आपको कॉलेज अलॉट किया जाता है। ऐसे होता है BTC, इसमें कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं होता है, ठीक है। तो मेरा सीधा सीधा एक बात है, सीधा सीधा बात सुनिए कि अगर आपको लगता है कि मुझे केवल और केवल प्राइमरी में टीचर बनना है, ध्यान दीजिएगा, अगर आपको यह लगता है कि मुझे केवल और केवल प्राइमरी में टीचर बनना है और टीचर बनने के बाद मुझे जो है अतिरिक्त क्षेत्र में चले जाना है, जैसे आप अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, अन्य किसी यूपी ट्रिपल एससी में अधिकारी संबंधित तैयारी कर रहे हैं तो आपको BTC करना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो, क्योंकि शिक्षक की जॉब देखिए कितने घंटे की होती है, नौ से तीन, नौ से तीन शिक्षक की जॉब होती है। उसके बाद आप जो है फ्री हो जाएँगे, तो आप पढ़ाई का पूरा पूरा आपको मौका मिल जाएगा। यहाँ पे पूरा मौका आपको पढ़ाई को मिल जाएगा, आप पढ़ाई इत्मीनान से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है। छोटों बच-, छोटे बच्चों को पढ़ाने में उतना ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होती है कि ज़्यादा घंटा लेना है, मतलब कि ज़्यादा पढ़ाना है हमें, कोई दिक्कत नहीं होती है छोटे बच्चों को पढ़ाने में, ठीक है। तो आप अगर बेसिक में शिक्षक बन करके एक देखिए आपका खर्चा पूरा होने लगेगा, जो आपको सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपकी, वो पैसा आपके पास आने लगेगा। आप अपनी तैयारी को नई दिशा दे करके आप अपने स्वीट ड्रीम को पा सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ, यदि आप प्राइमरी में शिक्षक बन करके अपने मेन लक्ष्य को पाना चाहते हैं तो आप BTC करिए, ठीक है। अगर आप प्राइमरी में शिक्षक बन करके कुछ आगे करना चाहते हैं दूसरे क्षेत्र में, तो आप BTC करके प्राइमरी, प्राइमरी के शिक्षक बन सकते हैं और यहाँ पर बहुत सारी संभावनाएँ हैं कि आप बन सकते हैं, ठीक है। आगे मैं बताता हूँ कि समझ में आ गया होगा आपको BTC क्यों करें। आगे मैं बताता हूँ B.Ed क्यों करें। B.Ed देखिए, B.Ed वालों को अभी 2018 से जो है प्राइमरी में मौका मिल गया। B.Ed वालों के दोनों हाथ में लड्डू आ गया। B.Ed वाले जो है प्राइमरी में भी जाएंगे, जूनियर में भी जाएंगे, एलटी ग्रेड में भी जाएंगे, टीजीटी भी करेंगे और खंड शिक्षा अधिकारी का, बीएसए का कोई भी फॉर्म आता है तो B.Ed वाले डाल ले जाएंगे। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि B.Ed वाले भले ही प्राइमरी में आ गए हैं, B.Ed वाले भले ही प्राइमरी में आ गए हैं, B.Ed वाले हर जगह मान्य हैं। B.Ed के जो टीचर हैं तो हर जगह मान्य हैं। अगर आपको लगता है, देखिए आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानेगा, ठीक है, आपको आपसे बेहतर कोई नहीं पहचान पाएगा। आप क्या हैं अपने आप को एनालिसिस करिए। अगर आपको लगता है कि मैं जो है शिक्षा क्षेत्र में ऊंचे पद को पाना चाहता हूँ, कि मुझे जो है शिक्षा क्षेत्र में ऊंचे पद पर जाना है, तो आप B.Ed कर लीजिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप प्राइमरी में भी हो जाएंगे, आपके पास बहुत सारी संभावनाएं हो जाएंगी। लेकिन BTC करने पर संभावनाएं समाप्त हो सकती हैं। आप प्राइमरी और जूनियर में ही सहायक अध्यापक के पद पर संतोष करना पड़ेगा। लेकिन B.Ed करने के बाद आपके पास रास्ता बहुत ज़्यादा खुल जाएगा। आप शिक्षा क्षेत्र में बड़े से बड़े अधिकारी हो सकते हैं, ठीक है। तो शिक्षा क्षेत्र में बहुत आगे जाने के लिए, मतलब शिक्षा क्षेत्र में चरम बुलंदी को प्राप्त करने के लिए आप B.Ed करिए, ठीक है, आप B.Ed करिए। और वहाँ से दूसरी जगह अगर आपको शिक्षा क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाना है तो आप BTC करिए। उम्मीद करता हूँ B.Ed और BTC आपको समझ में आ गया होगा। आगे है निष्कर्ष आपके हाथ में है, निष्कर्ष तो आपके ही हाथ में है, निष्कर्ष तो आपके ही हाथ में है। आपको करना क्या है, आप BTC करना चाहते हैं, जिसे देखिए BTC मैं कह रहा हूँ, जिसे आज की डेट में डीएलएड बोला जाता है, डीएलएड बोला जाता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। तो BTC को ही अब डीएलएड बोला जाता है। तो निष्कर्ष आपके हाथ में है कि आपको करना क्या है। आप बिना हिचकिचाहट, बिना हिचकिचाहट कुछ भी कर लीजिए, ठीक है। बिना हिचकिचाहट अगर आपको प्राइमरी में जाना है तो आप BTC कर लीजिए। और आँख मूंद करके अगर आपको लगता है कि मुझे जो है शिक्षा क्षेत्र में कुछ अलग करना है, शिक्षा क्षेत्र में कुछ अलग करना है, तो आप B.Ed कर लीजिए। आप B.Ed करने के बाद आप शिक्षा क्षेत्र में जुट जाइए, एकदम मेहनत करते रहिए एकदम, ठीक है। आप शिक्षा क्षेत्र में बड़े से बड़े पद को प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं जो है सहायक अध्यापक ही बन सकता हूँ, आपको मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि जैसे देखिए आपका मेरिट सही है, हाई स्कूल इंटर बीए का, ग्रेजुएशन का, और उसके बाद जो है आप BTC करेंगे तो आप जो है प्राइमरी में टीचर हो जाएंगे। और सबसे ज़्यादा वैकेंसी किस में आती है? प्राइमरी में ही आती है। किस में आती है? प्राइमरी में ही आती है सबसे ज़्यादा। अभी देखिए उनहत्तर हज़ार वैकेंसी जो चल रही है ये प्राइमरी की ही चल रही है, लेकिन इसमें जो है BTC और B.Ed दोनों को मौका मिला है। तो निष्कर्ष आपके ही हाथ में, आपको करना क्या है। अगर आपको सहायक अध्यापक के पद पर संतोष करना है तो आप BTC करिए, और अगर आपको मेहनत करनी है, आगे जाना है, शिक्षा क्षेत्र में बहुत कुछ करना है तो आप B.Ed कर लीजिए। आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, मैंने कई बार बोल दिया, आपके हाथ में है क्या करना है आपको। आगे है हमारा व्यक्तिगत विचार क्या है। दोस्तों देखिए, हमारा व्यक्तिगत विचार यही है कि आप जो है B.Ed करिए। हमारा व्यक्तिगत विचार ये कहता है कि आपको B.Ed करना चाहिए। B.Ed इस वजह से करना चाहिए क्योंकि B.Ed वाले प्राइमरी में भी है, हर जगह है। आप B.Ed करेंगे तो आप, ऐसा तो है नहीं कि आप जो है मतलब सहायक अध्यापक पद पर रहते हुए कुछ मतलब कि नहीं कर पाएंगे। तो आप B.Ed करेंगे तो आपकी संभावनाएं ज़्यादा होंगी। हमें आज, आज के क्षेत्र में वही चीज़ करनी चाहिए जिसे करने के बाद आपके पास संभावनाओं का द्वार खुल जाए। आपके पास संभावनाएं जब अधिक रहेंगी तो आप कहीं ना कहीं सफल हो जाएंगे, ठीक है। तो मेरा व्यक्तिगत विचार यही है कि आप B.Ed करिए, लेकिन कुछ लोग इस पर असहमत होंगे कि भैया BTC क्यों ना करें। भैया आप BTC भी कर लीजिए, अगर आपको लगता है कि आप BTC करने वाले हैं तो आप BTC कर लीजिए, कहीं कोई मतलब नहीं है। केवल और केवल एक नौकरी लेनी है, एक सीट लेनी है, उसके बाद आपका जो मेन लक्ष्य है वो आप पा सकते हैं, ठीक है। तो भैया आप BTC करिए, आप चाहे B.Ed करिए, आपको कोई होने वाला नहीं है, ठीक है। तो चलिए आपको समझ में आ गया होगा भैया B.Ed क्यों करे और BTC क्यों करे, ठीक है। तो B.Ed इस वजह से करिए, आप शिक्षा क्षेत्र में अधिक ऊंचाई पर जाना चाहते हैं B.Ed करिए। अगर आप सहायक अध्यापक बन करके कुछ अलग करना चाहते हैं, सहायक अध्यापक बन करके किसी अन्य क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आप BTC कर लीजिए, ठीक है।
तो अगला क्वेश्चन मैंने डाला है, सबसे पहले नौकरी किसे करने के बाद मिलेगी, BTC या B.Ed? तो दोस्तों आज के समय में चाहे आप BTC करिए चाहे आप B.Ed करिए, दोनों करने के बाद सबसे ज़्यादा वैकेंसी कहाँ निकलती है भैया, आप बताइए? सबसे ज़्यादा भर्ती तो प्राइमरी में ही निकलती है। कहाँ निकलती है? सबसे ज़्यादा वैकेंसी प्राइमरी में निकलती है। तो प्राइमरी में सबसे ज़्यादा भर्ती निकलती है और इस समय जो है प्राइमरी में BTC और B.Ed वाले दोनों मान्य हैं। तो आप कुछ भी हैं वर्तमान में, अगर आप BTC कर रहे हैं तो भी सही है, अगर आप वर्तमान में B.Ed कर रहे हैं तो भी सही है, आपको बराबर मौका मिलेगा प्राइमरी में। आगे जो वैकेंसी आएगी जूनियर हाई स्कूल की, उसमें आपको मौका नहीं मिलेगा BTC वालों को, उसमें केवल और केवल B.Ed वालों को मौका मिलेगा, ठीक है। तो नौकरी जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है वो प्राइमरी में आती है। तो इस समय जो है समान, लगभग लगभग समानता है, क्योंकि देखिए जूनियर में हमें नहीं लगता है सात आठ साल से पहले कोई वैकेंसी आती है। तो आप B.Ed जूनियर में तो समान उस समय जो है जब B.Ed वाले प्राइमरी से बाहर हो गए थे तो तो बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस वैकेंसी जो हुई थी उसके बाद से उन्हें मौका ही नहीं मिला था कहीं पर, ठीक है। तो इस वजह से आपको समान मौका है मौके पर इस समय, आप चाहे BTC कर लीजिए या B.Ed कर लीजिए, कुछ भी कर सकते हैं, आपको स्वर्णिम अवसर है इस समय आपका। लेकिन भविष्य को अगर आप सोचेंगे कि भविष्य में B.Ed को बाहर कर सकते हैं, BTC को बाहर कर सकते हैं, तो भविष्य मत देखिए, आप वर्तमान को देखिए, वर्तमान में किस तरीके से संभावनाएं हैं, किस तरीके से विचार हैं, कैसे चल रहा है, आप वर्तमान को देखिए। किसी कवि ने कहा है वर्तमान को अगर रगड़ेंगे ना तो भविष्य अपने आप चमकने लगेगा, ठीक है। तो वर्तमान को देख करके आप काम करिए। अगर आप B.Ed करेंगे तो आपके पास स्वर्णिम अवसर होंगे, आप कहीं भी जा सकते हैं। अगर आप BTC करेंगे तो आपके पास तब भी आपको पॉजिटिव विचार रखना है, आपको निगेटिव नहीं सोचना है कि BTC करेंगे तो क्या होगा। अगर आप BTC करेंगे तो आप जो है सहायक अध्यापक बन जाएंगे प्राइमरी में, लेकिन उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आप जो है अन्य कुछ तैयारियां कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। तो कुछ भी करिए लेकिन पॉजिटिव रहिए, निगेटिव मत सोचिए, नकारात्मक विचार आपके मन में न आए, ठीक है। तो मुझे लगता है सब सारा कुछ कन्फ्यूजन समाप्त हो गया होगा, आपको आपको कुछ भी दिक्कत नहीं हो रही होगी, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरीके का वीडियो पाने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा लीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।